हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं तो और आज इलेक्ट्रीशियन। सो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि जो हमारा MCB box होता है उसमें MCB कैसे लगाएं और उसका कनेक्शन कैसे करें। तो आज की इस वीडियो में A से Z तक फुल जानकारी देने वाले हैं और इस चीज़ को आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाने वाले हैं कि आपको कैसे किसी House wiring में MCB board का कनेक्शन कैसे करना है। तो अगर आज की वीडियो आप लोग पूरी कंप्लीट देखते हैं तो आप लोग को अच्छे से जानकारी हो जाएगी और आप लोग MCB box का कनेक्शन कर सकते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे एक हॉर्सन कंपनी का 6 बे का MCB box है और हमारे पास 4 होल्डर रखे हुए हैं और हमारे पास MCB रखी हुई है और एक हमारी Rccb MCB है जिसको आज हम आप लोग बताएंगे कनेक्शन आपको कैसे करना है। तो यहाँ पर हमारा जो 6 बे का MCB box देख रहे हैं ये हमारा काफ़ी ज़्यादा वजन होता है और इसका प्राइस मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये मुझे कितने प्राइस में परचेस हुआ, ठीक है। तो ये मुझे सिर्फ 500 रुपये परचेस हुआ और आप लोग देख सकते हैं डबल डोर का MCB box है, इसमें हमारा दरवाज़ा भी लगा हुआ है। अगर आप लोग चाहें तो इसे खोल सकते हैं, बंद कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो जो आप लोग इसमें दो पेज देख रहे हैं, इसको पेज को खोलेंगे, उसके बाद हमारा ये दरवाज़ा निकल जाएगा, जो हमारा ये दरवाज़ा बंद करने वाला होता है ये हमारा निकल जाएगा और इसके नीचे जो हमारा बॉक्स लगेगा, बॉक्स होता है, उसमें हमारी MCB fit होगी, ठीक है। तो हम फटाफट से दोनों पेज को अच्छे से खोल देते हैं, उसके बाद अपने इस दरवाजे को निकाल देते हैं और फिर हम इसमें MCB fit करते हैं, फिर आपको कनेक्शन करके बताते हैं। तो आप लोग को वीडियो पूरी कंप्लीट देखना ताकि आप लोग को अच्छे समझ में आए और आप लोग जहां पर भी House wiring करें आप लोग MCB box connection बिल्कुल आसानी से कर सके, कोई प्रॉब्लम आपको ना हो। तो आप लोग देख सकते हैं हमने बॉक्स के दरवाजे को निकाल दिया है, अब हम इसको रख देंगे और जो हमारा नीचे वाला बॉक्स है उसी में अपनी MCB fit करेंगे, ठीक है। अगर आप लोग अंडरग्राउंड वायरिंग कर रहे हैं तो ये हमारा बॉक्स दीवार के अंदर लग जाता है और अगर आप लोग ओपन वायरिंग कर रहे हैं तो हमारे दीवार के ऊपर लगा होता है, ठीक है। और हमारे बीच में इसमें MCB लगेंगी। तो चलिए फटाफट से हम MCB आपको लगाते हैं, फिर उसके बाद कनेक्शन करते हैं और आप लोगों को फिर इसको लाइट चालू करके दिखाते हैं कि हमारा कैसे वर्क कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो आप लोग हमारी MCB देख रहे हैं हमारी Rccb MCB है, इसको हम जो है लगाएंगे मेन के लिए। अगर आप लोग चाहें तो इंसुलेटर लगा सकते हैं या हमारी जो डबल पोल की MCB आती है उसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसको लगाने के लिए हमको एक नीचे लॉक दिया जाता है, उसमें अपना स्क्रू लगाकर इसको नीचे की ओर प्रेस करेंगे, बस हमारा लॉक खुल जाएगा। जैसे कि आप लोग हमारा लॉक खुल चुका है। अब हमारा जो MCB लगाने वाला उसमें लगाएंगे और फिर अपने लॉक को फिर से अंदर की ओर प्रेस कर देंगे, बस हमारा MCB लग जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको फटाफट से लगा लेते हैं, फिर उसके बाद आपको बताते हैं आगे आपको क्या करना। तो आप लोग देखिए हमने इसको लगा दिया है, अब हम उसी लॉक को फिर से प्रेस कर देंगे, बस हमारा बिल्कुल आसानी से लग जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी Rccb MCB बिल्कुल आसानी से लग चुकी है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। इसी प्रकार हमको सभी MCB को लगाना है और आप लोग को ध्यान रखना है कि आपके घर में जितना भी लोड हो आप उसी हिसाब से MCB लगाएँ, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक 16 एम्पेयर के लगा रहे हैं और 10-10 एम्पेयर के लगा रहे हैं। आपके घर में जितना भी लोड हो आप उसी उसी हिसाब के एम्पियर की MCB लगाएं। तो आप लोग देखते हैं ऐसे आपको सभी MCB लगाना, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमने लगा दिया है। इसी प्रकार चलिए हम फटाफट से सभी MCB लगा देते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी सारी MCB लग चुकी हैं। अब चलिए आपको कनेक्शन करके इसमें दिखाते हैं आपको कनेक्शन इसमें कैसे करना है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी सारी MCB लग चुकी हैं। अब जो आप लोग हमारे पास 4 होल्डर देख रहे हैं, ये हमारे आप समझ लीजिए हमारे 4 रूम है, ठीक है। तो इसमें हम होल्डर में कनेक्शन करेंगे, उसके बाद हम MCB box में कनेक्शन करेंगे, ठीक है। अगर आप लोग कहीं House wiring करती हैं तो उसमें रूम होते हैं, बाथरूम, किचन होता है, तो हर रूम का अलग अलग कनेक्शन होता है। तो आज की वीडियो में वही करके दिखाने वाले हैं कि अलग अलग रूम का कनेक्शन MCB box में कैसे करते हैं। तो यहाँ पर हमारे 4 रेड वायर हैं, 4 ब्लैक वायर हैं। हम फटाफट से अपने होल्डर में कनेक्शन कर लेते हैं। दो दो वायर हमको लगाने हैं, एक लाइन और एक न्यूटन का, ठीक है। आप लोग समझ लीजिए कि हमारे 4 रूम हैं और 4 रूम से हमारे दो दो वायर आएंगे, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग न्यूटन के वायर एक ही ला सकते हैं और लाइन के वायर आपको लाना पड़ेगा सभी। तो यहाँ पर हम दो दो वायर लाएंगे, एक न्यूटन और एक लाइन का, ठीक है, ताकि आप लोग को अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग कभी भी भूले ना और अच्छे से आप लोग MCB box connection कर सकें, चाहे जितना लंबा वायरिंग का कार्य हो आप लोग बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमने रेड वाले वायर को ले लिया है। अब अपने होल्डर के एक पॉइंट पर लगाकर इसको अच्छे से फुल टाइट कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम अपना न्यूटन वाला भी वायर को लगाकर फुल टाइट करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमने न्यूटन वाले वायर को ले लिया है और जो हमारा होल्डर का दूसरा पॉइंट है उसमें लगाकर इसको अच्छे से फुल टाइट कर देना, ठीक है। बस आपको ऐसे होल्डर कनेक्शन करना, अगर आप लोग कहीं पर भी एक होल्डर लगाते हैं तो आप लोग ऐसे कनेक्शन कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने होल्डर कनेक्शन कर दिए। ऐसे आपको चारों होल्डर कनेक्शन करना है और जो हमारे 2 वायर इसमें के हैं, इस वायर को हमको अपने MCB box में लाना है, ठीक है। तो आप लोग जहाँ पर वायरिंग करते हैं तो वहाँ पर हमारे रूम होते हैं, किचन बाथरूम होता है, तो सभी रूम के अलग अलग कनेक्शन होते हैं, ठीक है। तो हमारे जिस रूम में कनेक्शन होते हैं उस रूम के वायर हमको MCB box में लाना होता है। तो हम सभी रूम के वायर को अपने MCB box में लाते हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं। तो ऐसे हमने एक रूम का कनेक्शन कर दिया, जैसे आप लोग देखिए एक होल्डर कनेक्शन कर दिया है और हमने इसको MCB box में वायर को ले लिया है। ऐसे फटाफट से चारों होल्डर में कनेक्शन करते हैं और सभी होल्डर के वायर को MCB box में लाते हैं। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमने चारों होल्डर में कनेक्शन कर दिए हैं और हमने चारों होल्डर के वायर को MCB box में ले आए हैं, ठीक है। हमारे 4 वायर हैं रेड वाले और 4 वायर हैं ब्लैक वाले, ठीक है। जो हमारे रेड वाले वायर हैं ये हमारे लाइन के हैं और जो आप लोग ब्लैक वाले वायर देख रहे हैं ये हमारे न्यूटन के वायर हैं, ठीक है। तो अब इसके कनेक्शन MCB box में कैसे करना है ये आप लोग समझ लीजिए कि हमारे 4 रूम के कनेक्शन हैं, ठीक है, 4 रूम के वायर हैं। आप इस कनेक्शन कैसे करना है, तो जो हमारे न्यूटन वाले वायर होते हैं इन सभी को वायर को हम छील लेंगे और एक में आपको जोड़ना है, ठीक है। फटाफट से इसको छील के एक में जोड़ लेते हैं, फिर आपको बताते हैं इसका कनेक्शन कहाँ करना है, ठीक है। तो आप लोग देखते हैं हम अपने इस कटर से इस वायर को छील रहे हैं। ऐसे आपको वायर को अच्छे से छील लेना है। आप कहीं पर भी वायरिंग करें, आपको बस थोड़ा सा वीडियो ध्यान से समझना है और आप लोग अच्छे से वर्क कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने अपने वायर को छील लिया है और इसको हम एक में ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। ज्वाइन करने के बाद आप लोग को वहाँ पर MCB box में न्यूटन लगाने वाला सिस्टम मिल जाता है। आप लोग देखते हैं यहाँ पर जो हमारा बना हुआ है इसमें हमारा न्यूटन लगता है। तो हम सबसे पहले इस जो हमारे इसमें एक प्लेट लगी हुई है, ठीक है, एल्युमिनियम की, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद हम अपने न्यूटन वाले वायर को इसमें फिट कर देंगे, ठीक है। आप लोग देखते हैं न्यूटन लगाने वाला हमको सिस्टम मिल जाता है।
MCB box के अंदर। तो उसी में हमको न्यूटन के वायर, सभी हमारे जितने भी वायर आएंगे न्यूटन के, आपके घर में कितने भी रूम है, 10, 5, 20 जितने भी रूम हो, आपको सभी न्यूटन वाले वायर को लाकर उसी न्यूटन वाले पॉइंट में लगा देना है और अच्छे से फुल टाइट कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने न्यूटन वाले वायर को बिल्कुल आसानी से लगा दिया है। अब हमारे जो वायर बचे लाइन के वायर बचे हैं, ठीक है। हमारे 4 रूम है और 4 रूम के वायर हमारे यहाँ पर आ चुके हैं रेड वाले, आप लोग देख सकते हैं 4 हमारे पास वायर है, ठीक है। आपके घर में जितने भी रूम हो आपको उतने वायर को लाना है, ठीक है। और आप लोग को ये भी ध्यान रखना है कि हमारे किस रूम में कितना लोड है, तो आपको उसी हिसाब से एम्पियर की MCB लगाना है, ठीक है। उसके बाद जो हमारे 4 वायर है उसमें के एक एक वायर को एक एक MCB लगाना ऊपर वाले पॉइंट में, ठीक है। जो हमारी जितनी MCB लगी हुई हैं उसमें के एक एक पॉइंट जो आप लोग ऊपर वाले देख रहे हैं उसी में आपको अपने रूम के वायर लगाना है, ठीक है। हमारे रूम में जितने, आपके घर में जितने भी रूम हो आपको उतनी MCB लगाना है, ठीक है। तो हमारे आप लोग देखते हैं 4 रूम है, तो हमने यहाँ पर 4 MCB लगा दिया है और हमने एक एक वायर को हमारे सभी में ऊपर वाले पॉइंट में कनेक्शन करना है, ठीक है। तो फटाफट से इसको कर लेते हैं, फिर इसके बाद आपको बताते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने एक पॉइंट में कनेक्शन कर लिया है। अब इसी प्रकार हमको सभी पॉइंट में कनेक्शन करना है। जो हमको MCB के ऊपर वाले पॉइंट मिल जाते हैं उसी में आपको ये कनेक्शन करना है, ठीक है। हमारे जितने रूम के वायर आएंगे हमको उसी में कनेक्शन करना है बिल्कुल आसानी से, बस हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप लोग देख सकते हैं हमने 2 रूम के कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम तीसरा का कर देते हैं, उसके बाद चौथे रूम कनेक्शन कर देते हैं, फिर उसके बाद आपको बताते हैं कि आगे आपको क्या करना है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने तीसरे रूम कनेक्शन कर दिया है। अब हम इसी प्रकार अपने चौथे रूम कनेक्शन कर देंगे, बस हमारा एकदम रूम वाला काम कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं हम इसको भी अच्छे से फुल टाइट कर देते हैं, फिर आपको बताते हैं आगे आपको क्या करना है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने सभी रूम के कनेक्शन ऊपर वाली जो हमारी MCB है MCB के ऊपर वाले पॉइंट में कर दिया है। अब आपको आगे क्या करना है ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है, ठीक है। तो जो हमारी मेन MCB होती है, ठीक है, उसमें अब हमको कनेक्शन करना है। तो हमारे पास एक रेड वाला वायर है और एक ब्लैक वाला वायर है। तो चलिए हम मेन MCB में कनेक्शन कर देते हैं। तो मेन MCB में जहाँ पर हमको लाइन वाला वायर लगाना है वहाँ पर हमें MCB के ऊपर वाले पॉइंट में एक वायर लगा देंगे लाइन वाला। उसके बाद इसी वायर को हमको लगाना MCB के नीचे पॉइंट में, जो हमारी जो 16 एम्पेयर की 10 एम्पेयर की MCB लगी है उसमें किसी भी पॉइंट में नीचे वाले पॉइंट में लगा देना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम MCB के जो हमारा मेन MCB है, चाहे आप Rccb MCB लगाएं चाहे DP MCB लगाएं, उसमें से आपको एक लाइन वाले पॉइंट में वायर को लगाना है। उसके बाद उसी वायर को हमको नीचे लाकर किसी भी MCB में लगा देना है, ठीक है। बस आपको मेन वाली MCB छोड़कर किसी भी MCB में लगा देना है जिसमें हमारे रूम के वायर लगे हैं, उसी MCB में नीचे वाले पॉइंट में आपको लगा देना है। किसी भी MCB में आप लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारी फर्स्ट वाली MCB है उसी के नीचे वाले पॉइंट में हमने इसको लगा दिया है और हमारा एकदम अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं।
हमने एक वायर जो है लिया है MCB के ऊपर वाले पॉइंट से और उसको नीचे वाले पॉइंट में लगा दिया है, जो हमारी घर की MCB है उसमें लगा दिया है, ठीक है। अब हमको जो न्यूटन वाला वायर है तो हम एक वायर ब्लैक वाला और लेंगे और उसको न्यूटन वाले पॉइंट में लगा देंगे, जहां हमारे घर के सारे न्यूटन लगे हैं उसी में आपको इस वायर को लगा देना है। तो इसको फटाफट से लगा देते हैं और अच्छे से फुल टाइट कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमने इसको लगा दिया, अब इसको अच्छे से फुल टाइट कर देंगे। जहां हमारे सभी घर के न्यूटन वाले वायर लगे हैं उसी स्थान पर आपको इसको लगाना है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो आप लोग देखिए हमारा वायर लग चुका है। अब हम इसी वायर को अपने जो हमारी मेन MCB है, Rccb MCB है, उसको न्यूटन वाले पॉइंट में लगा देंगे। जो हमारे Rccb MCB है उसके जो ऊपर वाले पॉइंट है उसके बगल में हमारा न्यूटन वाला पॉइंट है उसमें हम लगा देंगे। बस हमारा एक वायर लग जाएगा लाइन वाला और एक न्यूटन वाला लग जाएगा। तो आप लोग देखते हैं हमने लाइन वाले पहले लगा दिया था, अब हम न्यूटन वाले वायर को लगा देते हैं और अच्छे से इसको फुल टाइट कर देंगे। बस हमारा एकदम अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं हमने इसको न्यूटन वाले वायर को लगा दिया है और अच्छे से हमने टाइट भी कर दिया, हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो हमारे MCB box connection हो चुका है। अब हमको देना है इसमें जो हमारी मेन लाइन होता है, जो हमारे मीटर से वायर आते हैं उसको लगाना है, ठीक है। जो हमारे घर में जो मेन जो हमारे केबल खंभे से वायर आते हैं उसका कनेक्शन करना है। तो यहाँ पर हमने दो वायर को और ले लिया है, ये हमारे मीटर से वायर आए हुए हैं, ठीक है। तो इसको हम नीचे से निकालेंगे, ठीक है। और जो हमारी मेन MCB है उसके नीचे वाले पॉइंट में लगा देंगे, ठीक है। हमारा जहाँ ऊपर लाइन वाला लगा वहाँ पर आपको लाइन वाला लगाना है और जहाँ न्यूटन लगा वहाँ पर न्यूटन आपको लगाना है। तो फटाफट से हम लाइन वाले वायर को पहले लगा देते हैं और इसको अच्छे से फुल टाइट कर देना। आपको ज़रा सा भी किसी वायर को ज़रा सा भी ढीला नहीं छोड़ना है, ताकि कभी कोई दिक्कत ना हो और हमारा वायर निकले ना। तो आप लोग जैसे हमने लाइन वाले वायर को लगा दिया है, अब हम इसी प्रकार अपने न्यूटन वाले वायर को भी अच्छे से लगाकर फुल टाइट कर देंगे, बस हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं हमने न्यूटन वाले वायर को भी अच्छे से लगा दिया है और हमारा अच्छे से ये कंप्लीट हो चुका है। अब जो हमारी घर की वाली MCB लगी हुई है उसके नीचे वाले पॉइंट में हमको कनेक्शन करना है। तो आप लोग को जो एक प्लेट मिल जाती है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारी इसमें सारा कनेक्शन हो चुका है, ऐसे आपको कनेक्शन करना है, ठीक है। तो ये जो आप लोग प्लेट देख रहे हैं इस प्लेट को हमको नीचे वाले MCB में लगा देना है, बस हमारा एकदम अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्लेट काफ़ी ज़्यादा बड़ी है तो इसको हम तोड़ देंगे, उसके बाद हम लगाएंगे, ठीक है। तो हम इसको फटाफट से तोड़ देते हैं क्योंकि हमको इसको मेन वाली MCB छोड़कर और जितनी हमें MCB लगी हुई है उसमें इसको लगाना है, ठीक है। इस प्लेट को हमको जो हमारी मेन वाली MCB जो हमारी DP MCB होती है उसमें आपको इसको नहीं लगाना है, और जो हमारी 4 MCB लगी हुई जो कि हमारी रूम वाली MCB है उसी में इसको लगाना है। तो हमने अपने पेंच को ढीला कर दिया है और इसको आपको ऐसे लगा देना है, बस हमारी एकदम अच्छे से फिट हो जाएगी। आप लोग देखते हैं हमारी बिल्कुल आसानी से फिट हो गई। और उसके बाद अपने सभी MCB के पेंच को फुल टाइट कर देना है, बस हमारा एकदम अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग देख सकते हैं इसको बराबर से कर लेते हैं। तो आप लोग देखते हैं हमारा एकदम अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। अब हम अपने बॉक्स के जो हमारा ढक्कन होता है, जो हमारा दरवाज़ा होता है, इसको लगाकर फुल टाइट कर देना है। फिर उसके बाद आपको लाइन चालू करके दिखाते हैं कि हमारा कैसे वर्क कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने अपने बॉक्स के जो है दरवाजे को लगा दिया है। तो हम इसको भी अपने पेंच से फुल टाइट कर देंगे। फिर आपको लाइन चालू करके दिखाते हैं कि हमारा कैसे वर्क कर रहा है और हमारे MCB connection सही है गलत है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने एक पेंच को लगा दिया है। अब हम इसी प्रकार अपने दूसरे पेंच को लगा देंगे, बस इसमें हम लाइन चालू करके आप लोग को दिखाते हैं। तो आप लोग देखते हैं हमने इसमें फटाफट से सभी चीज़ के कनेक्शन कर दिए हैं और अपने हमने दरवाजे को फिट कर दिया। आप लोग देखते हैं हमारा एकदम कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए इस अपने इसमें लाइन चालू करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सभी MCB को ऑन कर दिया है और हमारी इसमें लाइन चालू करते हैं। तो आप लोग देखते हैं हमारी लाइन आ चुकी है। अब चलिए अपने मेन MCB को उठाते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने अपने जैसे ही मेन MCB को उठाएं तैसे हमारी सारी लाइन चालू हो गई, ठीक है। यहाँ पर आप लोग हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं जैसे अपने फर्स्ट MCB को गिराते हैं तैसे हमारी एक रूम की लाइट चली जाती है। इसका मतलब ये है कि अगर हमारे इस रूम में कोई फॉल्ट हुआ तो एक MCB हमारी ट्रिप कर जाएगी और हमारे सारे घर की लाइन चालू रहेगी, ठीक है। और हम जैसे दूसरी MCB को गिराते हैं तैसे हमारे दूसरे रूम की लाइट चली जाती है और जैसे इसको ऑन करते हैं तैसे हमारी ऑन हो रही है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा ये अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है। और जैसे तीसरे रूम के MCB गिराते हैं तैसे हमारे तीसरा बल्ब बंद हो जा रहा है, इसका मतलब हमारा ये भी अच्छे से वर्क कर रहा है। और हम चलिए चौथा को गिराते हैं तो जैसे हम चौथे MCB को गिराते हैं तैसे हमारे चौथे रूम की लाइट चली जाती है, ठीक है। हमारा चौथा बल्ब बंद हो जा रहा है, इसका मतलब हमारा सभी चीज़ें एकदम अच्छे से काम कर रही हैं, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है। आप लोग देख सकते हैं तो ये हमारा एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपको ऐसे कनेक्शन करना है, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कि अगर हमारे किसी भी एक रूम में कोई फॉल्ट होता है तो हमारी उसी रूम की MCB गिर जाएगी और हमारी उस रूम की लाइट चली जाएगी और बाकी सभी रूम की लाइट हमारी ऑन रहेगी और आपका कार्य अच्छे से होता रहेगा। जो आप लोग मेन MCB देख रहे हैं, अगर आप लोग इसको नीचे गिरा देते हैं तो हमारी सभी घर की लाइट चली जाएगी, जो हमारे पूरे घर होता है पूरे घर की लाइट चली जाएगी अगर आप लोग मेन MCB को गिरा देते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो हमारी मेन MCB देख रहे हैं ये हमारी Rccb MCB है। इसका लगाने का ये मतलब होता है कि अगर आपको कहीं पर भी किसी को करंट लगता है तो ये ऑटोमेटिक हमारी MCB trip हो जाती है और आपकी सभी घर की लाइन काट देती है और आप बच जाते हैं, ठीक है। और जो हमारी अदर MCB लगी हुई हैं इनका काम ये होता है कि अगर आपके रूम में कोई फॉल्ट होता है तब ये ट्रिप होती हैं। तो आप लोग Rccb MCB ज़रूर लगाएं। और कोई कोई लोग तो Rccb MCB नहीं लगवाते हैं, वो इंसुलेटर लगवा देते हैं, DP MCB लगवाते हैं। तो आप लोग Rccb MCB ज़रूर लगाएं। और आपको MCB box connection ऐसे करना, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं है। और अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आपका Subscribe बहुत अमूल्य। बहुत धन्यवाद, जय हिंद।